सो गाइस आज था मम्मी का बर्थडे और मैं और मेरे हस्बैंड मिलकर मम्मी को दिया सरप्राइज़ और मम्मी का जो रिएक्शन है वो आप सबको देखने मिलेगा आज के आगे के व्लॉग में। तो अगर जानना है तो एंड तक मेरा व्लॉग देखना पड़ेगा, तभी आप सबको पता चलेगा कि हम लोगों ने क्या क्या सरप्राइज़ दिया। Hello everyone good morning welcome back to Manada vlog आप सभी को मेरे आज के डेली रूटीन व्लॉग में और मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। तो गाइज़ आज बहुत दिनों के बाद मैं मॉर्निंग वॉक पे आई हूँ और अभी घर नहीं, अब मॉर्निंग वॉक पे ही जा रही हूँ, लेकिन आजकल बहुत जल्दी उजाला हो जाता है, मुझे पता ही नहीं था क्योंकि बहुत दिन हो गया मैं मॉर्निंग वॉक पे नहीं आई थी। और आज मेरे हस्बैंड भी आए, लेकिन वो पहले ही रनिंग करने के लिए चले गए हैं। जब वो घूम के वापस आएँगे तब आप सबको मैं दिखाऊँगी। तो गाइस ओह, बहुत दिन हो गया ना तो ऐसे चला ही नहीं जा रहा है। तो सबसे पहले तो मैं आप सबसे बहुत ज़्यादा ही मतलब थैंक यू बोलना, बहुत बड़ा वाला थैंक यू बोलना चाहती हूँ, क्योंकि आप सबने मुझे इतना सपोर्ट कर रही है और आप लोगों का कमेंट पढ़ के मुझे इतना अच्छा लग रहा है। और मेरे हस्बैंड अभी आके मेरे कमेंट पढ़ते हैं ना, जो वीडियोस में वीडियो में आप लोग देते हो, वो इतना खुश हो जाते हैं। तो thank you so much guys इतना सपोर्ट करने के लिए। और चलिए आज का व्लॉग भी एंड तक ज़रूर देखिएगा, दिखाती हूँ आज का दिन कैसा है, कैसा जाएगा। और बस अभी मॉर्निंग वॉक कर रही हूँ, देखते रहिए। सो गाइस अभी मैं आ गई वापस और ये भी रनिंग करके आ गए हैं। ओह, इन्होंने मुझे इतना रनिंग करवाया,
हेलो गाइस गुड मॉर्निंग कैसे हो आप लोग?
इतना रनिंग करवाया, इतना रनिंग करवाया, मुझसे चला भी नहीं जा रहा है। इतनी गर्मी है, बारिश भी हो रहा था तभी भी हम लोग गए। अभी वापस घर जा रहे तो और ऐसे ही प्यार करते रहिएगा। और मेरे हस्बैंड को बहुत मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे कमेंट दिया है, उसके लिए थैंक यू सो मच. कहाँ गो? सो गाइस हम लोग आ चुके हैं मॉर्निंग वॉक से और आके देखा कि फेसबुक को बांध के रखा हुआ है, क्योंकि जब हम सुबह गए थे तो हमारे पीछे पीछे चला गया था, तो पापा ने बांध के रख दिया। उसके बाद आगे अंदर सीधा रूम में आके फैन के नीचे बैठ गया और पानी पीने लग गई। तो मेरे हस्बैंड से डांट भी पड़ी, क्योंकि वो बोले थे जब मॉर्निंग वॉक से आओ ना तो पसीना खुद ब खुद सुखा सूखने देना चाहिए, ऐसे फैन के नीचे नहीं बैठना चाहिए। तो बस डांट खा लिया। उसके बाद उन्होंने ग्रीन टी बनाई। अभी ग्रीन टी पीते तो यहाँ पे वीडियो में देखने के लिए अच्छे से बाल बना रहे थे, तो मैंने <laughs> वो सारा बिगाड़ रही थी। तो हम लोग ना दिन भर ऐसे करते हैं, एक दूसरे के साथ मस्ती करते रहते हैं, एक दूसरे को तंग करते रहते हैं और आर्ग्यूमेंट भी होता है गाइस, लेकिन हम लोग का बस पाँच मिनट का है, उसके बाद फिर हम लोग एक जैसे थे वैसे हो जाते हैं। तो यहाँ पे बात करते करते हम लोगों ने पी लिया है ग्रीन टी। उसके बाद मैं आ गई झाड़ू लेके रूम में, क्योंकि रूम बहुत ही ज़्यादा गंदा था। जब मैं अकेली होती थी ना गाइस, इतना ज़्यादा गंदा नहीं होता था, क्योंकि ज़्यादातर रूम में रहा ही नहीं जाता, बाहर ही किचन वगैरह करते करते बस दो तीन घंटे ही मैं दिन में रूम में रहती थी तो इसीलिए ज़्यादा गंदा नहीं होता है। लेकिन जब से हस्बैंड आए तब से मेरा रूम गंदा होने लगा है, क्योंकि वो जहाँ तहाँ मतलब कपड़े वगैरह रख देते हैं, उसके बाद फिर मतलब अभी एक से दो अगर हो जाए तो थोड़ा तो गंदा हो ही जाता है। तो बस यहाँ पे बेडशीट वगैरह था, वो फोल्ड करके रख दिया, उनके कपड़े वगैरह थे, वो भी फोल्ड करके रख दिया। उसके बाद ये बेडशीट वगैरह जो भी है सारा मैं अच्छे से मिला कर रख देती हूँ। तो बस यहाँ पे एक बात बताना चाहती हूँ कि मेरे तीन सब्सक्राइबर है, जसनदीप सिंह, वंदना तालुकदार और अंजिता सोनार। तो thank you so much guys, आप सबने मुझे इतना प्यार दिया है, इतना प्यारा प्यारा कमेंट दिया है और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग के नाम लेती हूँ मैं और आप लोगों को मतलब आ, मतलब thank you बोलना चाहती हूँ कि आप सबने सच्ची में मुझे बहुत ज़्यादा ही सपोर्ट किया है। तो इतना सारा कपड़ा था मेरा, सारा मैंने फोल्ड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे झाड़ू लगाना स्टार्ट कर दिया, उसके बाद पोछा भी लगाऊँगी। झाड़ू पोछा लगाने के बाद मतलब आज का दिन बहुत ही खास है गाइस, क्यों ये आप सबको बाद में पता चलेगा, बस आप सबको एंड तक देखना पड़ेगा।
सो गाइस जो भी था काम वाम आप सबने देख लिया। तो अभी मैं यहाँ पे फेशियल किट लेके बैठी हूँ। आप सबको पता है मेरे हस्बैंड ने लेके आए थे VLCC का और आप सबसे मैंने बहुत सारे लोगों ने मुझे रिव्यू दिया है कि मतलब बहुत अच्छा है और या कोई सूट ना करे तो कुछ मतलब प्रॉब्लम हो तो आइस लगाना, ये लगाना। और बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा अच्छा कमेंट ही किया है। किसी ने तो ये मतलब बुरा को, कोई भी मतलब ऐसा रिव्यू नहीं दिया है। तो मैंने सोचा आज मैं ट्राई करती हूँ और अभी मैं फेस धो के आई थी तभी भी मैं क्लीन कर लूँगी वेट टिश्यू से। तो चलिए मैं अप्लाई करती हूँ और मैं रिजल्ट भी बताती हूँ और मुझे क्या मतलब कुछ साइड इफेक्ट हुआ या क्या हुआ मैं आप सबको बताऊँगी। तो चलिए मैं अभी अप्लाई कर लेती हूँ और यहाँ पे है सिक्स स्टेप जो ये छोटे छोटे पाउच में आया है, सिक्स स्टेप है, इसको करना है। पहले मैंने सब कुछ पढ़ लिया है तो अभी बस मैं अप्लाई करूँगी, तो आप सब देखते रहिए।
तो बस गाइस अच्छे से वेट टिश्यू से मैं अपना जो फेस है वो क्लीन कर लूँगी, लेकिन मैंने अच्छे से धो के तो आई थी फेस वॉश से इसीलिए, लेकिन तभी भी तो सबसे फर्स्ट जो स्टेप है वो है जो क्लींजर कम टोनर था, जिसको मतलब फेस में थोड़ी देर लगा के मसाज करके उसके बाद वेट टिश्यू से या एक कॉटन के कपड़े कपड़े को भिगो कर आप पोंछ सकते हो। तो बस यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लगा लिया है और थोड़ा सा कम हो गया तो मैंने फिर थोड़ा सा और ज़्यादा ले लिया। तो ये टोनर है, तो देखते हैं क्या होता है, मुझे नहीं पता। इस बार मैं पहली बार ये यूज कर रही हूँ ये प्रोडक्ट, तो जो रिव्यू होगा मैं एंड में दे दूंगी। उसके बाद ये सेकंड है, ये है स्क्रब, लेकिन ये पाउडर में आता है तो इसमें पानी थोड़ा सा मिलाकर इसमें थोड़ा सा जो लिक्विड फॉर्म में लाकर उसको उसके बाद यूज करना पड़ता है। तो बस मैंने लिक्विड फॉर्म में थोड़ा सा ला के उसके बाद मेरे चेहरे पे लगा दिया है और इसको fifteen ten to fifteen minute circle circular motion में मतलब आपको मसाज करना पड़ता है। ज़्यादा मतलब प्रेस मत कर, मतलब नहीं करना पड़ेगा, वहाँ पे लिखा हुआ था, मतलब फोर्सफुली नहीं करना है, बट जेंटली मतलब सर्कल मोशन में थोड़ा थोड़ा
स्क्रब करना है तो यहाँ पे मैं यहाँ स्क्रब कर रही हूँ और इसको धोना पड़ेगा मतलब नॉर्मल पानी से इसको वेट टिश्यू से पोंछने से नहीं होगा तो बाहर जाके मैं धोकर भी अगर थोड़ा सा कपड़ा भी भीग गया है। उसके बाद ये है जेल, इसको थोड़ा सा मतलब फिंगर टिप से मतलब थोड़ा सा यहाँ पे अप्लाई करके ना इसको ऑब्जर्व होने में छोड़ देना चाहिए। मतलब जब स्किन में ऑब्जर्व हो जाएगा ना उसके बाद इसको वेट टिश्यू से आ, मतलब हम लोग रिमूव करेंगे। तो ये टेन टू फिफ्टीन मिनट मैंने रख दिया है। उसके बाद फिर मैं एक गीला कपड़े से मुँह पोंछ रही हूँ। तो अभी तक तो सब कुछ ठीक ही था, कुछ मुझे प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। उसके बाद ये है एक क्रीम जो इसको भी फेस में ऑब्जर्व होना देना पड़ेगा। उसके बाद इसको धोना नहीं चाहिए या तो वेट टिश्यू से नहीं पोंछना चाहिए, बस इसको स्किन में ऑब्जर्व होने के लिए देना चाहिए, उसके बाद छोड़ देना चाहिए। इसके बाद फिर जो फेस पैक है लास्ट वो करना पड़ेगा, वो लगाना पड़ेगा। तो बस मैं यहाँ से अपवर्ड सर्कल मोशन में कर रही हूँ मसाज। उसके बाद फिर वो ऑब्जर्व हो गया था टेन फिफ्टीन मिनट में। उसके बाद ये है लास्ट लास्ट नहीं फिफ्थ स्टेप है। यहाँ पे थोड़ा सा मुल्तानी मिट्टी जैसा फेस पैक था उसको, लेकिन थोड़ा सा सूखा हुआ था तो पानी में डालकर उसको यूज़ करना पड़ता है, अप्लाई करना पड़ता है। तो मैंने थोड़ा सा पानी में उसको डालकर एक स्मूथ मतलब बेटर बनाकर उसके बाद मैंने स्किन में लगाया है, अप्लाई किया है। तो देखिए मुल्तानी मिट्टी जैसा ही लग रहा था और इसका जो स्मेल है वो भी बहुत अच्छा आ रहा था। तो मैंने ये fifteen to ten to fifteen minute रखा, उसके बाद ये ड्राई हो चुका है तो मैं इसको साफ करके आती हूँ। तो देखिए मैंने साफ करके आ गई हूँ और ये अभी तो थोड़ा सा क्लीन जैसा तो लग रहा है, पता नहीं अभी क्या होगा, दो तीन बा, दिन बाद पता चलेगा। उसके बाद लास्ट स्टेप था वो जेल जो लगा के छोड़ देना है। तो बस मेरा हो गया है।
सो गाइस मैंने कर लिया है फेशियल, तो पता नहीं इसका रिजल्ट तो मुझे कुछ दिखाई तो नहीं दे रहा है, शायद दो तीन दिन बाद दिखाई दे, देगा, क्योंकि ये जो फेशियल किट वगैरह होता है वो फेशियल करने के बाद दो तीन दिन के बाद ही जो ग्लो वगैरह आता है वो सब आता है। तो पता नहीं अभी तो आप लोगों को कुछ दिख रहा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साइड इफेक्ट तो मुझे कुछ भी नहीं हुआ, जलन वलन भी कुछ भी नहीं हुआ, बस आ, अच्छा लगा करके। लेकिन देखते कल परसों क्या ग्लो आता है ना। अगर आप सबको मेरे चेहरे पे ग्लो दिखा तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो बस अभी हो गया है, तो अभी मैं नहाऊंगी, उसके बाद ब्रेकफास्ट करेंगे। टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है तो देखते रहिएगा आप लोग।
तो फिर गाइस मैं नहा धो के आ गई थी। आने के बाद मम्मी ने ब्रेकफास्ट रेडी कर दिया था और यहाँ पे ब्रेकफास्ट में बनाया था मटर की सब्जी और रोटी, और हम मैं और मेरे हस्बैंड बैठकर खाने लग गए हैं और ये बहुत ही टेस्टी था। उसके बाद ब्रेकफास्ट करके मेरे हस्बैंड और मेरे देवर जी चले गए हैं मार्केट, क्योंकि आज बहुत इंपॉर्टेंट काम करना है और ये किसी के सरप्राइज़ है गाइस। और अभी किसका सरप्राइज़ है ये अभी थोड़ी देर में पता चलेगा। तो ये लोग चले गए हैं और मैं अभी बताती हूँ आप सबको।
सो गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कि ये लोग कहाँ जा रहे हैं और मैं क्यों नहीं जा रही हूँ। तो गाइस आज है ना मम्मी का, मम्मी जी का बर्थडे है, तो हम सरप्राइज़ देना चाहते हैं, तो ये केक वगैरह लाने के लिए गए हैं। और आप सबको थोड़ा सा बैकग्राउंड में मतलब बारिश का साउंड आ, आएगा, लेकिन मैं अंदर नहीं बोल सकती क्योंकि मम्मी को पता चल जाता है। जब भी मैं ज़ोर ज़ोर से बातें करती हूँ ना तो मम्मी सुन लेती है। तो अब मम्मी, मम्मी को जो सरप्राइज़ देना चाहते हैं हम लोग
वो रिवील हो जाएगा, इसीलिए मैंने सोचा बाहर ही में बता देती हूँ। तो आज है मम्मी जी का बर्थडे और ये केक लाने के लिए गए हैं और हम देना चाहते हैं सरप्राइज़। तो आज हम लोगों ने सुबह से मम्मी को ऐसा इग्नोर किया हुआ है, ना हमने विश किया है, ना हम लोगों ने स्टेटस डाला है। और आ, मतलब किसी को भी मतलब हम लोग फ़ोन करके ये बोले थे कि मतलब स्टेटस वगैरह मत डालना, बस मामा ने डाला है, उसके बाद हम लोगों ने किसी ने भी नहीं डाला। हम देना चाहते हैं आज सरप्राइज़ और मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड एक्साइटेड हूँ क्योंकि जब किसी को सरप्राइज़ मिलता है या मुझे मिलता है या देना है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो देखते हैं ये गए हैं मार्केट, उसके बाद केक वगैरह लाएँगे, कुछ गिफ्ट लाएँगे, उसके बाद हम मम्मी का रिएक्शन देखेंगे और मैं आप सबको भी दिखाऊँगी। तो आप सब वेट करिएगा जब तक ये वापस आते हैं। तो चलिए, मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और आज मम्मी को बहुत बड़ा सरप्राइज़ मिलने वाला है और मम्मी ना इतना गुस्से में है क्योंकि उनको लग रहा होगा, हम लोग को ऐसा लग रहा है कि मम्मी का चेहरा फेस देखकर कि उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा है, हम लोगों ने इस विश भी नहीं किया है, हम लोगों ने मतलब ऐसा करे कि हम भूल गए। बस अभी वो आ जाए, इसके बाद मम्मी को बहुत बड़ा सरप्राइज़ मिलने वाला है गाइस, तो आप लोग बस वेट करिए। तो चलिए अभी अंदर जाती हूँ, छाता लेके खड़ी हूँ यहाँ पे।
A few minutes later.
तो बस गाइस थोड़ी देर बाद आगे है ये लोग, अभी मैं दिखाती हूँ क्या क्या लेके आए हैं और अभी मम्मी किचन में है, उनको पता भी नहीं है। तो हम लोग बस धीरे धीरे और मैंने भाई को भेज दिया है कि आप मम्मी को थोड़ा सा बिजी रखना और ये मेरे लिए जूस लेके आए हैं, उसके बाद फिर कोल्ड ड्रिंक भी लेके आए और यहाँ से छुपा छुपा के हम लोग केक लेके जा रहे हैं क्योंकि मम्मी अगर देख लिया तो सरप्राइज सरप्राइज नहीं रहेगा। और ये इतना एक्साइटेड हो रहे कि इनको देखकर मैं ही एक्साइटेड हो रही हूँ। क्यों पता है गाइस, क्योंकि ना इनको ऐसे बर्थडे वगैरह हम लोग का जो सेलिब्रेट करने का टाइम ही नहीं मिलता, छुट्टी नहीं मिलता। जब हम लोग का एनिवर्सरी होता है, बर्थडे होता है एक दूसरे का, को कभी भी हम लोग मतलब ऐसे आ, मतलब सेलिब्रेट नहीं कर पाते। लेकिन इस बार वो छुट्टी भी आए है, मम्मी का बर्थडे भी है, तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और उसको दे, उनको देखकर ना मुझे बहुत खुशी मिल रही है। तो बस उन्होंने मुझे बोला हम सरप्राइज देते हैं, तो मैंने बोला ठीक है जाओ लेके आ जाओ। तो देखिए हम लोगों ने लेके आ गए थे केक और ये इनको मतलब इतनी खुशी है सच्ची गाइस, इनकी जितनी खुशी है ना इनको देखकर मुझे ज़्यादा खुशी हो रही है। तो मतलब इनका ये है कि घर में आओ एक महीने रहो लेकिन सबको खुशियाँ दे के जाओ, खुद भी खुश हो। तो मैं इनको देखकर मैं ही खुश हो जाती हूँ। तो बस मम्मी का केक रेडी हो चुका है, हम लोग ने ये कैंडल जला भी लिया है और गिफ्ट भी लेके आए। तो बस अभी ये लेके आ रहे हैं मम्मी को। और मम्मी का रिएक्शन क्या ही बताऊँ गाइस, पहले तो बो, बोला कि क्या तुम लोग को पता था, तुम मैं, मैंने तो सोचा था तुम लोग भूल गए, लेकिन गाइस हम लोग भूले नहीं थे, हम लोग तो बस नाटक कर रहे थे। और मम्मी इतनी खुश हो गई ना, मम्मी खाना बना रही थी, क्या करे अभी खाना भी तो बनाना पड़ेगा। आज का दिन लास्ट है, कल से तो मैं ही बनाऊंगी। तो बस यहाँ मम्मी का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं और मुझे बहुत खुशी हो रही है। और ये मेरे शादी के बाद चार साल में फर्स्ट मम्मी का बर्थडे सेलिब्रेट करे, क्योंकि ये नहीं होते ना तो हम लोग कोई भी बर्थडे वगैरह सेलिब्रेट नहीं करते।
मैं खुद का भी सेलिब्रेट नहीं करती और कोई भी नहीं करता, इसीलिए इस बार ये आए हैं, ये इन्होंने सरप्राइज़ दिया है मम्मी को तो मम्मी बहुत ज़्यादा खुश है और मम्मी से भी ज़्यादा मैं खुश हूँ क्योंकि वो ज़्यादा खुश है इसीलिए मतलब मेरे हस्बैंड ज़्यादा खुश है इसीलिए। तो बस हम लोगों ने एक दूसरे को केक वगैरह मतलब मम्मी ने कट किया, एक दूसरे को केक वगैरह खिलाया, उसके बाद फिर मम्मी चली गई पा, पापा को खिलाने के लिए क्योंकि पापा काम कर रहे थे और देखिए पापा कैसे खा रहे, मम्मी को चिढ़ा रहे, पापा और मम्मी भी मैं और मेरे हस्बैंड जैसे ही है मतलब एक दूसरे को ज़्यादा ही मतलब चिढ़ाते हैं, एक दूसरे के साथ मतलब मस्ती करते रहते हैं। तो बस ये मुझे इतना पीस खिलाने वाले थे, मैंने बोला इतना ज़्यादा मैं नहीं खाऊंगी। उसके बाद यहाँ पे कट करके हमारे जो मिस्त्री आए हैं मतलब काम करने के लिए उनके लिए भी दे रहे। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मेरे फेवरेट मिठाई लेके आए गाइस, मुझे तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और मम्मी तो नहीं खा सकते क्योंकि मम्मी का तो डायबिटीज़ है, मम्मी का बर्थडे है लेकिन मम्मी ने केक काटा लेकिन वो केक हम ही खाने वाले हैं क्योंकि मम्मी का तो डायबिटीज़ है इसीलिए। तो बस यहाँ पे समोसे लेके आए थे, मिठाई लेके आए थे, केक था, मतलब आप आज तो बहुत ही अच्छा लगा। उसके बाद फिर यहाँ पे मम्मी को गिफ्ट खोलने के लिए मैंने बोल दिया, गिफ्ट ज़्यादा बड़ा नहीं है गाइस, छोटा सा ही है क्योंकि मैं नहीं गई ना तो वो आ, मतलब मैं नहीं जाऊँगी ना तो वो कुछ खरीद को तो ले ही नहीं सकते, जैसे कपड़े हो गया कुछ हो गया। तो इन्होंने क्या किया, परफ्यूम लेके आए, शैम्पू वगैरह लेके आए, क्रीम वगैरह लेके आए। तो चलो ठीक है क्योंकि कपड़े वगैरह इनको तो चॉइस करना आता भी नहीं है और साइज़ भी पता नहीं है इसीलिए। तो बस यहाँ पे हम लोगों ने सेलिब्रेट तो कर लिया, लेकिन यहाँ गंदा भी तो हो गया है, अभी इसको साफ भी करना पड़ेगा। तो मैंने बोला दो मैं साफ कर देता कर देती हूँ, तो उन्होंने बोला नहीं तुम कुशन वगैरह लगा देना मैं साफ कर देता हूँ। तो बहुत ही मतलब इतनी खुशी मिलती है ना जब ये सब ये बोलते हैं ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये इतना हेल्पफुल है ना, ये हर जगह मुझे हेल्प करने के लिए मतलब तैयार होते रहते। उसके बाद बस मैंने कुशन वगैरह लगा दिया है, खाना भी रेडी हो चुका है और आज का लंच का थाली ये है। और चलिए दिखाती हूँ, यहाँ पे पापा खा रहे, उसके बाद यहाँ पे मतलब सारा चीज़ लेके आ रहे, ये ऑर्गेनाइज कर रहे मतलब जो ड्राइंग रूम में हम लोग खाते हैं ना वहाँ पे। तो बस यहाँ पे मम्मी खाना बना रहे थे और आज का दिन मम्मी का लास्ट है, कल से मैं बनाऊंगी। और यहाँ पे सब कुछ टेबल लग चुका है। तो खाने में था दाल चावल और ये दही के साथ खा रहे, मैं तो दही नहीं खाती। उसके बाद फिर था कद्दू का पत्ता और डंठल, उसके बाद था करेले का सब्जी। तो बस अभी हम लोग लंच एंजॉय करने वाले हैं और ये तो बैठ भी चुके हैं, खा भी चुके हैं। तो बस मैं मम्मी का इंतज़ार कर रही हूँ, जब मम्मी आ जाएंगे तब एक साथ बैठ के खा लेंगे। मतलब एक साथ बैठने के खाने का ना मज़ा ही कुछ अलग सा ही है और अकेले अकेले खाने का अच्छा नहीं लगता। तो बस मम्मी आ भी चुके हैं और अभी हम करेंगे लंच। और आज आप लोग का लंच का स्पेशल क्या था गाइस मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियो आप सब कहाँ कहाँ से देखते हो ये भी ज़रूर बताना। तो बस हम लोगों ने खाना खाया, खाना खाने के बाद थोड़ी देर में सो गई थी। सो जैसे ही सो के उठी ना गाइस, इतना बारिश आंधी तूफान आने वाला था और हमारा गाड़ी भी बाहर ही था। तो बस ये बा, गाड़ी बाहर से अंदर लेके आए और ऐसे बारिश हो रहा था और बारिश की वजह से हम लोगों ने फेसबुक को बांध के रखा था क्योंकि इस टाइम उसका खोलने का टाइम है शाम के टाइम, लेकिन क्या करे बारिश हो रहा है। उसके बाद फिर इन्होंने काटा था आम और देखिए <laughs> इतना टेस्टी था, इतना टेस्टी था, मैं वीडियो कर रही थी ना तो उन्होंने ही खिला दिया। तो बहुत ही टेस्टी था और मुझे आम बहुत ज़्यादा पसंद है तो बस ये तो अभी जब भी मार्केट जाते तो मैंगो ही लेके आते। उसके बाद फिर मैंगो फ्लेवर का आइसक्रीम लेके आए थे, फिर ये आइसक्रीम भी लेके आए खाने के लिए। तो ये बहुत ही टेस्टी था गाइस, बहुत ही टेस्टी था। तो थोड़ा सा निकालने के लिए मैं बोली थी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा निकाल रहे थे क्योंकि ये सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक करते लेकिन घर आके उतना ही खा लेते। तो मैं इनको बोली थी इतना ज़्यादा मत खाओ, ज़्यादा मीठा खाना अच्छा नहीं है। तो बस मैं सोची थी मुझे पहले खिलाएंगे, तो मुझे खिलाने के लिए आ भी किया, लेकिन देखिए कैसे कर रहे ऐसे ही करते हैं और मुझे बहुत गुस्सा दिलाते हैं और मैं गुस्सा हो जाती हूँ तो उनको बहुत अच्छा लगता है। मतलब उनको गुस्सा दिलाना उनका मेन काम, मुझे गुस्सा दिलाना उनका मतलब दिन भर का मेन काम है कि दिन भर में मैं कितना इसको गुस्सा दिला सकता हूँ। और मैं गुस्सा भी हो जाती हूँ कभी कभी तो जानबूझ के भी हो जाती हूँ गाइस, क्योंकि अच्छा लगता है ना जब जानबूझ के गुस्सा और ये मनाने आए तो बहुत ही अच्छा लगता है।
हे गाइस, सो अभी हम जा रहे इवनिंग वॉक के लिए और मौसम भी बहुत अच्छा है। बारिश हुआ था थोड़ी देर पहले, लेकिन अभी थोड़ा सा रुक गया है, तो हम दोनों आ गए हैं इवनिंग वॉक के लिए। और I hope आप सबको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। और आज के व्लॉग में बहुत सारा ही हुआ दिन में, जैसे आज मम्मी का बर्थडे था, उनको सरप्राइज दे दिया, उसके बाद मैंने थोड़ा सा फेशियल भी कर लिया। सो I hope आप सबको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। और मेरे चैनल पे जो भी नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और जो प्रीवियस ब्लॉग है उसको भी प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा। और मेरे फेसबुक और इंस्टा पे फॉलो भी कर दीजिएगा। सो गाइज आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे ब्लॉग में। सो आज के लिए इतना ही, बाय बाय। बाय खोइ भनेको, बाय।